बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएं।
और फ्रेंड्स, मैं Noratram Loroli, आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice. कल बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती जी ने उत्तर प्रदेश के अंदर दलितों के खिलाफ हो रहे अत्याचार को लेकर एक टीम बनाई थी। उनके अंदर उन्होंने लालजी वर्मा, शमसुद्दीन रायन, दयाशंकर दिनकर, मुनकाद अली, शमसुद्दीन राय, सतीश मिश्रा जैसे बड़े नेताओं का नाम सम्मिलित किया था। ये एक टीम है पांच लोगों की और ये पांच लोगों की टीम है अलग अलग क्षेत्रों के अंदर जो दलित, पिछड़े, आदिवासियों पर अत्याचार हो रहे हैं उन अत्याचारों के खिलाफ, यानी किसी भी समाज पर क्यों ना उन पर अत्याचार हो रहे हैं तो उसी जाति के हिसाब से वो लोग मिलेंगे। सवर्ण समाज के लिए सतीश चंद्र मिश्रा, दलितों के लिए दया दयाशंकर दिनकर और आपको बता दें मुस्कान, मुस्लिम समुदाय के लिए शमसुद्दीन राइन और मुनकाद अली को और पिछड़े वर्ग के लिए लालजी वर्मा को नियुक्त किया गया था। ये लोग हैं, इन घटनाक्रमों को देखेंगे। कल आप सभी को पता है कि कल ही के दिन लखीमपुर खीरी के अंदर नीमगांव थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक दलित समाज की बच्ची जो बोर्ड का फॉर्म भरवाने गई थी, उस बच्चे के साथ रेप कर दी और उसकी हत्या कर दी गई। आपको बता दें कि अब साफ हो चुका है कि उस बच्चे के साथ रेप भी हुआ था, क्योंकि पासपोर्टम रिपोर्ट के अंदर इसकी पुष्टि हो चुकी है। पासपोर्टम रिपोर्ट के अंदर आपको बता दें कि रेप की पुष्टि हुई है। इस रेप की पुष्टि होने के बाद पुलिस ने जानकारी दी है कि आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई की मांग की गई है। इधर आपको बता दें कि इस मामले को लेकर आज बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती जी के कल के निर्देश के अनुसार आज उनका प्रतिनिधिमंडल भी वहां पर पहुंचा। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। आपको मैं बताने की कोशिश करूं तो बहुजन समाज पार्टी की तरफ से दयाशंकर दिनकर पूर्व विधायक और शमसुद्दीन राय लखीमपुर खीरी के नीमगांव थाना क्षेत्र के अंतर्गत इस घटनाक्रम के मौके पर पहुंचे, जहां पर दलित समाज के बच्चे के साथ रेप और मर्डर की घटना हुई थी। इस घटना से जुड़े हुए तमाम परिवार के जितने भी लोग थे उनसे उन्होंने मुलाकात की। मुलाकात करने के बाद घटनाक्रम के बारे में पूछा, किस तरीके से घटनाक्रम हुआ, किस पर आशंका है, ये तमाम जानकारी उन्होंने ली और उसके बाद उन्होंने पुलिस तक इस बात को पहुंचाने और पुलिस से इन मामले में न्याय दिलाने की मांग की। आपको बता दें कि बीएसपी अध्यक्ष मायावती जी ने कल ही कहा था कि जो बड़ी घटनाएं होगी उन बड़ी घटनाओं के अंदर उनका प्रतिनिधि मंडल घर जाकर मुलाकात करेगा। जो छोटी घटना होगी उन पर पीड़ित परिवार से फोन पर बातचीत करके न्याय मांगा जाएगा और फिर भी अगर इंसाफ नहीं मिलता तो इन मामलों को राजस्थान जो हरि उत्तर प्रदेश का विधानसभा सत्र है उसके अंदर भी उठाया जाएगा। अब आपको बताने की कोशिश करें तो लखीमपुर खीरी आज पहले ही दिन यानी कि कल एक्शन बीएसपी ने लिया था और आज उसकी प्रतिक्रिया भी देखने को मिली। मिलेंगे इस वीडियो ने अपडेटों के साथ, तब तक आपसे लेते विदा। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर करना बिल्कुल ना भूले। साथ ही आपको बता दें कि इसी प्रकार की खबर।